जय हिंद दोस्तों, welcome to Shiv Shanti classes. Shiv Shanti classes में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम all government exams maths all formula revision का हमारा पार्ट नंबर टू है। पार्ट नंबर वन कंप्लीट हो चुका है, पार्ट नंबर टू है। तो इस सीरीज का मेन मुद्दा क्या है कि आपको गणित का डर खत्म करना है। ठीक, अपना जो आप गणित से डरते हैं कि बहुत कठिन होता है, कैसे सॉल्व करना है, तो वो सारे डर आपको खत्म करना है। ठीक, तो हम मैथ की सभी फॉर्मूला का एक सीरीज शुरू किए हुए हैं, जिसमें से पार्ट वन कंप्लीट हो चुका है, जो कि अपलोड हो चुका है। अब ये हमारा पार्ट टू है। पार्ट वन में हमने क्या क्या देखा था? हमने पहला चैप्टर शुरू किया था number system. ठीक, number system. तो number system में हमने क्या क्या देख लिया था? पहला पॉइंट देखा था प्लेस वैल्यू। ठीक, प्लेस वैल्यू। उसके बाद हमने देखा था फेस वैल्यू। दूसरा पॉइंट में देखा था फेस वैल्यू। ठीक, तीसरा पॉइंट हमने देखा था twin prime number, twin prime number. और चौथा पॉइंट हमने देखा था को प्राइम नंबर। और पांचवा पॉइंट हमने देखा था ट्रायंगुलर, ट्रायंगुलर नंबर। ठीक, तो प्लेस वैल्यू, प्लेस वैल्यू मतलब ये सारी चीजें, प्लेस वैल्यू, फेस वैल्यू, ये ये सारे पॉइंट हमने पार्ट वन, जो पार्ट वन था हमारा formula revision का, वहां पे हमने ये सारे पॉइंट कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम इस वीडियो में इसके आगे करते हैं। ठीक, तो इसके आगे बढ़ने से पहले आपने यदि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। ठीक, ताकि आपके जो अगले वीडियो आएंगे उनके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज लाइक कर लीजिए और दोस्तों तो शेयर जरूर कीजिएगा। ठीक, वीडियो को आगे बढ़ते हैं। ये अभी नहीं कर सकते तो वीडियो के लास्ट में कीजिएगा, जब आप पार्ट फर्स्ट, पार्ट सेकंड ये सारी चीजें देख लेना तब कीजिएगा। आपको पसंद आ रहा हो तब कीजिएगा, कोई जबरदस्ती नहीं है, आपकी इच्छा हो तभी कीजिएगा। ठीक, तो चलिए इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो देखिए, कल ये सारी चीजें हो गई थी, अब आज की, आज क्या क्या होता है वो देखिए। आज हम शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है आपके पास कि जो एक है ये क्या है? ये क्या, ये अभाज्य संख्या है, अभाज्य संख्या है अर्थात प्राइम नंबर, या कि फिर ये भाज्य संख्या है, ठीक, प्राइम भाज्य संख्या अर्थात कंपोजिट नंबर। ठीक, तो आपको बताना है कि एक, एक जो है, एक नंबर, ये क्या है, भाज्य संख्या है या अभाज्य संख्या है, प्राइम नंबर या कंपोजिट नंबर। तो आपका जवाब होना चाहिए कि एक ना ही भाज्य संख्या है और ना ही अभाज्य संख्या है। ठीक, अर्थात एक जो नंबर होता है वो भाज्य भी नहीं होता, अर्थात प्राइम नंबर भी नहीं होता और कंपोजिट नंबर भी नहीं होता है। ठीक, तो आपके पास दूसरा क्वेश्चन आपके पास आता है कि जो जीरो है वो क्या है, ये इवन नंबर है या ऑड नंबर है या पॉजिटिव नंबर है या निगेटिव नंबर है, क्या है? तो आपका जवाब होना चाहिए कि जीरो ना ही इवन नंबर है, ना ही ऑड नंबर है, ना ही पॉजिटिव नंबर है, ना ही निगेटिव नंबर है। तो जीरो है क्या चीज? जीरो कुछ नहीं, सिर्फ एक इवन इंटीजर है। ठीक, क्या है? इवन इंटीजर अर्थात समपूर्णांक। आ रहा समझ में? तो जीरो क्या है? एक समपूर्णांक है। जीरो क्या है? एक होल नंबर भी है, होल नंबर अर्थात पूर्ण संख्या। देखिए आपको पता होगा natural number, natural number, natural number क्या होते हैं? एक से शुरू होते हैं, एक दो तीन चार डैश डैश डैश। और होल नंबर क्या होते हैं? होल नंबर क्या होते हैं? होल नंबर वो होते हैं जो जीरो से शुरू होते हैं, जीरो एक दो तीन डैश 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 आगे जितना भी हो। तो होल नंबर क्या है? जीरो। तो जीरो क्या है? होल नंबर है और एक इवन इंटीजर है। जीरो ना ही इवन नंबर है, ना ही ऑड नंबर है, ना पॉजिटिव नंबर है, ना ही निगेटिव नंबर है। तो हम जीरो नंबर की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। यहाँ पे एक नंबर की बात कर रहे हैं, जो एक दो तीन है, जो एक है वो हमारा ना प्राइम नंबर है और ना ही कंपोजिट नंबर है। ठीक, आ रहा समझ में? अब इसके आगे देखते हैं। सबसे पहले पॉइंट आपको देखते हैं कि अभाज्य संख्या, क्या? अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या। तो आपको पता होना चाहिए अभाज्य संख्या अर्थात प्राइम नंबर। ठीक, प्राइम नंबर आपको पता होना चाहिए कि एक से पच्चीस तक कितने प्राइम नंबर होते हैं, पच्चीस से पचास तक कितने प्राइम नंबर होते हैं, पचास से पचहत्तर तक कितने प्राइम नंबर होते हैं और पचहत्तर से सौ तक कितने प्राइम नंबर होते हैं।
क्योंकि ये क्वेश्चन जो है सीधा सीधा एग्जाम में आता है। पूछ ले कि एक से पचास तक कितने प्राइम नंबर होते हैं, ऑप्शन में दे देगा। तो आपको पता होना चाहिए कि एक से एक से पच्चीस तक हमारे पास नौ प्राइम नंबर होते हैं, पच्चीस से पचास तक हमारे छह प्राइम नंबर होते हैं, पचास से पचहत्तर और पचहत्तर से सौ तक दोनों मिला के हमारे पास दस प्राइम नंबर होते हैं। उसमें से पचास से पचहत्तर तक छह और पचहत्तर से सौ तक चार। तो टोटल कितने हो गए? टोटल मतलब एक से पूरे सौ तक कितने प्राइम नंबर हो गए? वो गए हो गए पच्चीस। तो ये आपका क्वेश्चन बन गया कि एक से सौ तक कितने प्राइम नंबर होते हैं, वो होते हैं पच्चीस। एक से पचास तक कितने होते हैं, तो नौ छह पंद्रह होते हैं। कितने हो गए? पंद्रह हो गए हैं। पचास से सौ तक हमारे पास दस हो गए, पचास से पचहत्तर तक हमारे पास छह हो गए। तो ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। तो अब पचहत्तर से सौ तक जो चार प्राइम नंबर है वो कौन कौन सी हैं वो देखते हैं। वो कौन कौन सी हैं पहले देखिए, सेवेंटी नाइन है, एट्टी थ्री है, नाइन्टी नाइन है और उसके बाद डायरेक्ट है नाइन्टी सेवन। तो यहां पे सवाल और एक आता है कि दो, दो डिजिट की, दो डिजिट, दो डिजिट की लार्जेस्ट, लार्जेस्ट प्राइम नंबर कौन सी है? तो दो डिजिट की लार्जेस्ट प्राइम नंबर कौन सी होगी? ये होगी हमारी नाइन्टी सेवन। उसके आगे जो हमारा नाइन्टी एट है, नाइन्टी नाइन है, ये तो है नहीं प्राइम नंबर। उसके बाद जो हंड्रेड आएगा वो तीन अंकों की हो जाएगी, थ्री डिजिट नंबर हो जाएगा। तो two digit largest prime number कौन सा होगा? ये हमारा होगा नाइन्टी सेवन। उसी प्रकार three digit smallest prime number, smallest prime number कौन सा होगा? वो होगा एक सौ एक। कौन सा होगा? एक सौ एक होगा। तो आप बताइए, जब एक सौ एक तीन डिजिट का ए, सबसे छोटा प्राइम नंबर है, तो क्या एक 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 ये जो नंबर है वो चार डिजिट का सबसे छोटा प्राइम नंबर हो सकता है? तो आपका जवाब होना चाहिए नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि ये तेरह से भी जा रहा है, सात से भी जा रहा है और ग्यारह से भी जा रहा है। एक हजार एक में तेरह से भी भाग जाएगा, सात से भी भाग जाएगा और ग्यारह से भी भाग जाएगा। इसलिए एक हजार एक प्राइम नंबर नहीं है, जबकि एक सौ एक प्राइम नंबर है। वो तीन नंबर, थ्री डिजिट की सबसे छोटी प्राइम नंबर है।
यहां तक समझ में आया? अब आपको होगा कि सर एक से पच्चीस तक जो नौ प्राइम नंबर हैं वो कौन से हैं, ये पच्चीस से पचास तक छह हैं वो कौन से हैं, तो आपके लिए एक वीडियो बना हुआ है, उसको आप जरूर देखिएगा, ठीक। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक। तो, तो जब अगले ऑलरेडी मैं वो सारी वीडियो बना चुका हूं तो ये सब चीजें बढ़ने का कोई मतलब नहीं है यहाँ पे, ठीक है ना। तो देखिए अब इसके आगे चलते हैं। आगे क्या है, अब मैं बोल दूं आपको कि कोई दो नंबर है, जैसे मैं बोल दूं पच्चीस, पच्चीस पच्चीस, क्या बोल दूं पच्चीस पच्चीस, ठीक, पैंतीस पैंतीस, सैतालीस सैतालीस, या कि पचपन, छप्पन छप्पन, या कि पचपन पचपन, ठीक, पचपन पचपन, ये जो सारी नंबर हैं वो always divisible by, always divisible by, अर्थात हमेशा विभाजित होगी, हमेशा विभाजित होगी। तो आपको बताना है कि ये जो ये नंबर है जो दो दो नंबरों में रिपीट हो रहे हैं वो किससे विभाजित होगी। यहीं पे दूसरा क्वेश्चन है कि मान लीजिए आ गया छह सौ पैंसठ, छह सौ छप्पन, छह सौ छप्पन, चार सौ पैंतालीस, चार सौ पैंतालीस, तीन सौ बहत्तर, तीन सौ बहत्तर, ये तीन तीन नंबर हैं जो रिपीट हो रहे हैं दो बार, तो ये किससे ऑलवेज डिविजिबल होंगे, ठीक। तो ये किससे डिविजिबल होंगे, ये हमेशा विभाजित होंगे, विभाजित होंगे। तो किससे होंगे ये आपको बताना है। तो जब दो दो नंबर रिपीट हो रहे हों तो आपको हो पता होना चाहिए कि यह हमेशा और हमेशा एक सौ एक से डिविजिबल होगा। और जब तीन तीन अंकों से डिविजिबल, तीन तीन अंकों से बनी अंक हो तो वो हमेशा एक हजार एक से डिविजिबल होगी। तो आपको पता होना चाहिए कि सर ये जो आप बताए हैं इसका मतलब क्या होगा, इसमें क्वेश्चन कैसे आएगा। तो क्वेश्चन कैसे आएगा वो मैं आपको बताता हूं। देखिए मान लीजिए क्वेश्चन दे दिया है कि चार एक्स छह वाई पांच जेड, ठीक, यहां पे ले लेते हैं पांच जेड, ठीक। तो यह क्वेश्चन है हमारा, यह एक हजार एक से विभाजित है, विभाजित है तो क्या निकालना है, x plus y plus z, ये निकालना है। दूसरा निकालना है x minus y plus z। ये हमें दो क्वेश्चन आपको मिल गया। बोला है कि four x six y five z, five z यह एक हजार एक से विभाजित है, तो आपको पहला क्वेश्चन दिया है कि x plus y plus z किससे डिव-, ए, इसका मान क्या होगा और x minus y plus z का मान क्या होगा। तो यहाँ पे हमें क्या हो पता होना चाहिए, x का मान पता होना चाहिए, y का मान पता च-, होना चाहिए और z का मान पता होना चाहिए। यदि ये तीनों पता हो जाएंगी तो हम x plus y plus z आराम से निकाल सकते हैं और x minus y plus z भी आराम से निकाल सकते हैं। तो आपको पता है कि ये 1001 से डिविजिबल है। जब 1001 से डिविजिबल होता है तो क्या होना चाहिए, तीन तीन नंबर रिपीट होते हैं। तो जो पहले नंबर पे है वो अगला ही चौथे नंबर पे रिपीट होगा, और जो दूसरे नंबर पे है वो पांचवें नंबर पे रिपीट होगा, और जो तीसरे नंबर पे है वो छठे नंबर पे रिपीट होगा। ये चीज दिख रहा है। तो अब देखिए नंबर क्या दिया है, चार एक्स छह वाई फाइव जेड। तो आपको पता है कि जो पहले नंबर पे होता है वो चौथे नंबर पे रिपीट होता है, जो दूसरे नंबर होता है वो पांचवें पे रिपीट होता है, और जो तीसरा नंबर होता है वो छठे नंबर पे रिपीट होता है। तो पहले नंबर पे क्या है, पहले नंबर पे हमारा चार है, तो चौथे नंबर पे यही चीज रिपीट होना चाहिए। तो चौथा एक दो तीन चार क्या है, बाई, तो y बराबर क्या आ जाएगा हमारा चार आ जाएगा। उसी प्रकार जो दूसरे नंबर है पांचवा नंबर, ये दोनों सेम नंबर होने चाहिए। तो ये हमारा दूसरा हो गया और ये हमारा पांचवा हो गया। तो पांचवें में जब पांच है तो दूसरे में भी पांच होना चाहिए। तो x की वैल्यू क्या आ गई हमारी, पांच आ गई। ठीक, जब तीसरे नंबर और छठवां नंबर दोनों बराबर होते हैं तो क्या मिलेगा, तीसरे नंबर पे हमारा छह है, तो हमारे पास छठवें नंबर पे भी छह होना चाहिए। तो क्या कहेंगे, z, z का मान हमारा क्या आ जाएगा, छह आ जाएगा। तो हमारे पास x की वैल्यू आ गई, y की वैल्यू आ गई और z की वैल्यू आ गई। तो हमारा पहला क्वेश्चन क्या था, x plus y plus z। तो x क्या है, पांच प्लस y क्या है, चार प्लस छह बराबर क्या हो जाएगा, छह चार दस पांच पंद्रह। ये हमारा आंसर। और वहीं पे दूसरा हो जाएगा x, x मतलब पांच माइनस चार प्लस छह, ये क्या होगा, छह पांच ग्यारह और ग्यारह में चार जाएंगे तो हो जाएगा हमारा सात। तो ये हो गया हमारा दूसरा क्वेश्चन। तो ऐसे क्वेश्चन हमारे पेपर में आते हैं, ठीक ना। अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक में। नेक्स्ट टॉपिक क्या लेते हैं, लेते हैं हमारा रेशनल नंबर।
रेशनल नंबर अर्थात परिमेय संख्याएं। परिमेय संख्याएं ये क्या होती हैं? देखिए परिमेय संख्या, पहले पहला पॉइंट, परिमेय संख्या किसे कहते हैं? जो हमें P अपॉन Q के रूप में आप लिख सकते हैं वो हमारा सभी नंबर परिमेय संख्याएं कहलाएंगी। बट इसमें एक शर्त है कि Q कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। अर्थात जो हमारा नीचे वाला है, ये देखिए P अपॉन Q, ये हमारा अंश कहलाता है, ये हमारा हर कहलाता है। अर्थात ये हो गया न्यूमरेटर, ये हो गया डिनोमिनेटर। तो जो हमारा डिनोमिनेटर है वो कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए, वो सभी नंबर परिमेय संख्या कहलाएंगी। दूसरा पॉइंट, जो परफेक्ट स्क्वायर होंगे, जो परफेक्ट स्क्वायर होंगे अर्थात कौन, पूर्ण वर्ग, जो पूर्ण वर्ग होंगे वो भी हमारे सभी के सभी प्राइम नंबर होंगे। ठीक, तीसरा जो हमारा आवृत्ति, आवृत्ति दशमलव, जो आवृत्ति दशमलव होंगे वो भी हमारे प्राइम नंबर होंगे। और चौथा अशांत आवृत्ति दशमलव, अशांत आवृत्ति दशमलव, दशमलव ये भी हमारे क्या होंगे, प्राइम नंबर होंगे। अब ये कौन कौन से होते हैं वो आपको पता होना चाहिए। तो देखिए जो परफेक्ट स्क्वायर है वो आपको पता है कि जो 25 है ये हमारा परफेक्ट स्क्वायर है, किसका, 5 का। तो ये क्या है, एक प्राइम नंबर है। ठीक, आवृत्ति दशमलव मतलब जिसका दशमलव के बाद वो अंक बंद हो जाए, ठीक, जिसका रिपीटेशन बंद हो जाए वो हमारा हो जाता है आवृत्ति दशमलव। और अशांत आवृत्ति दशमलव, आवृत्ति दशमलव को हम शांत आवृत्ति दशमलव भी कह सकते हैं, लेकिन हमारा जो अशांत आवृत्ति दशमलव है वो क्या कहलाता है, जैसे जीरो दशमलव तीन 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 ये बढ़ते जाता है, इसे हम कैसे लिखते हैं, जीरो दशमलव तीन के ऊपर बार। तो ये क्या कहेंगे, अशांत, मतलब ये खत्म ही नहीं हो रहा है, तो ये क्या कहलाते हैं, अशांत आवृत्ति दशमलव। तो ये भी हमारे प्राइम नंबर होते हैं। ठीक, जब हम ये सारी चीजें प्राइम नंबर जान गए तो अपरिमेय संख्या, जब हम प्राइम नंबर अर्थात प्राइम सॉरी बोल रहा हूं, अपरिमेय संख्या मतलब परिमेय संख्या, जब हम रेशनल नंबर जान गए कि परिमेय संख्याएं ये होती हैं तो अपरिमेय संख्याएं क्या हो लेती हैं, अर्थात इनरेशनल नंबर क्या होता है वो देखते हैं। ठीक, अर्थात यहां पे क्या करना है, अपरिमेय संख्याएं, अब अपरिमेय संख्या पहचानने की क्या कंडीशन होती है वो देखिए। ठीक, तो क्या होता है, पहला पहला पॉइंट क्या होगा कि जो भी अपूर्ण वर्ग, मैं यहां पे क्या बोला था, पूर्ण वर्ग अर्थात परफेक्ट स्क्वायर, तो यहां पे क्या हो जाएगा, अपूर्ण, अपूर्ण, चाहे वो वर्ग हो चाहे वो घन हो, ठीक ठीक, घन मतलब वर्ग मतलब स्क्वायर या कि फिर क्यूब, ठीक, वो अपूर्ण हो तो वो हमारे सभी नंबर क्या हो जाएंगे, अपरिमेय हो जाएंगे। दूसरा कंडीशन क्या है, जो हमारा पाई है, पाई, इसे भी हम अपरिमेय संख्या कहेंगे। जो भी रूट में होंगे, जैसे रूट सेवन है, रूट इलेवन, ये सभी क्या होंगी, अपरिमेय संख्या होंगी। चौथा पॉइंट क्या बोला, अशांत अनावृत्ति दशमलव, अशांत अनावृत्ति, अनावृत्ति दशमलव, इसको रिलेट कीजिए। यहां पे क्या बोला था, अशांत आवृत्ति दशमलव, यहां पे क्या है, अनावृत्ति दशमलव। अनावृत्ति मतलब जो रिपीट ना हो, यहां पे क्या था, आवृत्ति दशमलव रिपीट हो रहा था, शांत आवृत्ति दशमलव जो कि शांत हो गया था। यहां पे अशांत क्या था, जो कि अशांत शांत नहीं हो रहा था। आवृत्ति मतलब वही वही चीज रिपीट हो रहा है, लेकिन इसमें क्या बोला, अनावृत्ति अर्थात सेम ही चीज रिपीट ना हो। जैसे जीरो दशमलव तीन एक दो पांच चार एक तीन पांच, ये ये रिपीट हो रहा है, नहीं हो रहा है, कोई भी नंबर है ऐसा नहीं है जो रिपीट हो रहा हो, तो ये भी क्या होंगे, अपरिमेय संख्या की कैटेगरी में आएगी। तो आपको पहचानना आ गया। क्वेश्चन कैसे आता है कि पाई परिमेय है या अपरिमेय है या कि क्या है, ऐसे ऑप्शन आते हैं। तो आपको ये इनके चार पॉइंट और इसके चार पॉइंट ये दिमाग में रखना होगा कि परिमेय कब होंगी और अपरिमेय कब होगा। ठीक, अब आगे बढ़ते हैं। तो अगला हेडिंग डाल लीजिए, क्या अगला हेडिंग क्या है, शांत एवं अशांत दशमलव। क्या होगा, शांत एवं अशांत दशमलव। कोई भी टॉपिक, कोई भी पॉइंट जो मैं बता रहा हूं ना, कोई भी पॉइंट ऐसे ही नहीं बता रहा हूं, हर एक टॉपिक से, हर एक पॉइंट से हर एक एग्जाम में क्वेश्चन आए ही आए हैं। ठीक, तो कोई भी पॉइंट मैं नहीं छोड़ रहा हूं इसमें। तो देखिए, शांत अर्थात टर्मिनेटिंग, टर्मिनेटिंग और ये अशांत मतलब नॉन टर्मिनेटिंग। ठीक, तो देखिए टर्मिनेटिंग क्या होता है, नॉन टर्मिनेटिंग क्या होता है। तो सबसे पहले आप समझिए टर्मिनेटिंग। यदि आप टर्मिनेटिंग समझ गए तो नॉन टर्मिनेटिंग आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। तो टर्मिनेटिंग पहचानने के लिए क्या करना होगा आपको, जो डिनोमिनेटर में होगा, जो डिनोमिनेटर में होगा, डिनोमिनेटर कहां होता है, ये न्यूमरेटर होता है और नीचे होता है डिनोमिनेटर। तो जो नीचे हो वो हमेशा किस रूप में होना चाहिए, वो हमेशा दो की पावर m या कि फिर पांच की पावर n के रूप में हो, या फिर है, दो की पावर m गुणे पांच की पावर m हो, n हो, या कि फिर पांच की पावर m में हो। मतलब मैं आपको क्वेश्चन दे दूं कि क्या बारह बटे साठ टर्मिनेटिंग है नॉन टर्मिनेटिंग, अर्थात शांत दशमलव है या अशांत दशमलव। दूसरा क्वेश्चन है सात बटे तिरसठ, साठ बटे तिरसठ, ये टर्मिनेटिंग है या नॉन टर्मिनेटिंग। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, बारह पंचे साठ, एक बटे पांच। तो डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर में पांच है, अर्थात ये हमारा शांत दशमलव है। यहां पे होगा सात नियत तिरसठ, एक बटे नौ, तो क्या हो जाएगा, ये अशांत दशमलव। मतलब कहने का मतलब क्या है कि जो डिनोमिनेटर में होगा वो सिर्फ दो या पांच के मल्टीपल में हो या कि फिर दोनों के मल्टीपल हो, इसके अलावा कोई भी नंबर दिख गया आपको अशांत कर देना है। मान लीजिए यहां पे बोल देगा दो की पावर दो गुणे पांच है, तो ये हमारा शांत दशमलव है। लेकिन यहां पे बोल दे दो गुणे तीन है, तो यहां पे दो तो है लेकिन तीन आ गया, तो ये हमारा अशांत दशमलव है। मतलब सिर्फ और सिर्फ दो हो या कि पांच हो या कि फिर दोनों हो, इसके अलावा कोई और नंबर दिख गया डिनोमिनेटर में तो आप उस नंबर को आप अशांत दशमलव कह देंगे। आ गया समझ में? तो ठीक यहां तक आपको यहां तक समझ में आ गया होगा। तो देखिए आज क्या क्या पढ़े हैं वो देख थोड़ा रिवीजन कर लेते हैं। क्या क्या पढ़े हैं देखिए, ये सारे टॉपिक तो हमने पार्ट फर्स्ट में कंप्लीट कर लिए थे। आज क्या किए हैं देखिए, हमने आज प्राइम नंबर देखा, कंपोजिट नंबर देखा, ए, इसमें जीरो एक कैसे होते हैं, ये सारी चीजें, एक से सौ तक में कितने प्राइम नंबर होते हैं वो हमने देखा, और जो रिपीटेड नंबर होते हैं वो किससे डिविजुअल होते हैं, उनमें किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं वो हमने देखा। उसमें आपने प्राइम नंबर देख, अर्थात रेशनल नंबर देखा, परिमेय संख्याएं, उसके बाद इनरेशनल नंबर अर्थात अपरिमेय संख्या देखा, उसके बाद शांत दशमलव, अशांत दशमलव, ये सारे टॉपिक आपने इस पार्ट नंबर टू में कंप्लीट कर लिया है। तो number system में कोई छोटा टॉपिक नहीं है, ठीक। तो अब इसके आगे हम पार्ट नंबर थ्री में करेंगे, ठीक ना। तो थोड़ा थोड़ा पढ़ते हैं, अच्छे से पढ़ते हैं। तो सभी बच्चों को लो आपको बता दूं कि यदि आप लोग नाइन्थ क्लास के बच्चे हैं या टेंथ क्लास के बच्चे हैं तो आपको मैथ के लिए परेशान नहीं होना है, क्योंकि आपके इसी चैनल पे Shiv Shanti Classes में जब आप जाएंगे तो आपको होम, वीडियो और प्लेलिस्ट, तो आपको कहाँ जाना है, प्लेलिस्ट पे जाना है। जब आप प्लेलिस्ट पे जाएंगे तो इसे जब स्क्रॉल करेंगे तो आपको दिख जाएगा टेंथ क्लास मैथ एनसीईआरटी और नीचे मिल जाएगा नाइन्थ क्लास मैथ एनसीईआरटी, ठीक। तो यहाँ पे chapter wise, chapter one, chapter two, chapter three, तो Chapter-1 है वो फोर चार वीडियो में कंप्लीट कर दिया हूँ, Chapter-2 है वो छः वीडियो में कंप्लीट किया हूँ, और Chapter-3 है जो चौदह वीडियो में कंप्लीट किया हूँ। उसके आगे जब आप क्लिक करेंगे चैप्टर फोर, चैप्टर फाइव, हर एक चैप्टर की वीडियो कंप्लीट यहाँ पे अपलोड हो चुकी है। उसमें क्या क्या होगा, हर एक चैप्टर का इंट्रोडक्शन है, हर एक एग्जाम्पल को समझाया गया है और एक्सरसाइज के हर एक क्वेश्चन का एक पर्टिकुलर वीडियो बनाया गया है, ठीक। तो ये सारी चीजें हमारे इस चैनल पर कंप्लीटली अवेलेबल है, तो आप वहां जा करके देख लीजिए, ठीक। तो अभी मैं सीरीज क्या कब शुरू किया हूं कि हमारा मैथ के कंप्लीट रिवीजन फार्मूला, जो कि आप इलेवन में हो, ट्वेल्थ में हो, टेंथ में हो या कि भी किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो, वो सभी बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आपको क्या करना है, आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं कब, पार्ट नंबर थ्री पे, ठीक है ना।